आज के व्लोग में मैं आपको लेके आया हूं भिलाई के सेक्टर 6 पेट्रोट पंवाला जो एरिया है ना जश्ट उसके पीछे साइट पर पुलिस लाइन पड़ता है मतलब पुलिस ग्राउंड बोल सकते हो वहां पर बनाया गया है भाई केलास परवत मतलब क्लास मानसर और परवत और यहां पर आप लोगों को 12 जोतीर लिंक का जहां की देखने को मिलेगा अब कर दोस्तों मेरा नाम है दिपक और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल दिपक सोनी व्लॉक स्वागत है आपका मेरी इस नए वीडियो में इस नए वीडियो में मैं आपके ल जानकारी नहीं है इस लिए इस वीडियो के माध्यम से जानकारी हो जाएगी तो आप लोग आके यहां पर दर्शन करना जरूर चलिए अंदर चलते पंडाल में बहुती अच्छे तरीके से सजाया गया है बाहर से अच्छा दिख रहे हैं अब अंदर से देखते हैं कि किस तो यहां चलते से अंधर चलते हैं और टिकट का प्राइश ए़ करता हूं कि क्या है सब्सक्राइब लुएं अधर लोग बिना साथ नहीं है यह इसी वज़ें से थोड़ा से आंधर फ़िए रोड से यहां पर पाड़ी रखने नहीं Вас जैसे बाकी पंडालों में गाड़ी रखने का भी पार्किंग का आप लोगों से 20 रुपे लिया जा रहा है यहां पर वैसा नहीं है यहां पर आप लोग फिरी गाड़ी पार्किंग अंदर जाओगे बस 20 रुपीज पर परसन टिकेट है बिलो 5 यर आप लोग बोल सकते हो कि नहीं लगेगा और अब फाइव यर टिकेट लगेगा जो कि 20 रुपे पर परसन है ना चलिए अंदर चलते हैं टिकेट तो मैं ले लिया हूँ इस टाइप का कुछ टिकेट दिख जाएगा आप लोगों को और एंटरी के समय आप लोगों को टिकेट दिखाना है अब के ला आप लोगों सबसे पहले देखने को मिलता है रामिश्वरम में जो जहांकी है वह आप लोग देख रहे हो नॉर्मल के टेगरीकत दिख रहे है पर जो यह बनाया गया जो ब्रिज वो उसको राम से तुको दर्साया जा रहा है उसके बाद जैसे जैसे अब दीरे अंदर और उसके बाद पड़ता है आप लोगों को ओम कारेश्वर ओम कारेश्वर के बाद में बैजनाथ जो बनाया है वो देखने लाइक मतलब जिससे बाँल ने रिखिने को माहा कलेश्वर की जैसी आप 6 कंपेट करने को मिलेंगे केलास मानशरी परवत में जो गनेज बैटे ह एक महराजा की मूर्थी टैप में जो आकरिती बनाया गया है और गनेश जी तो अपने आप में महराजा आप लोग जानते ही हो उसके बाद जैसे ही आप दर्शन करके गनेश जी का निकलते हो तो बाकी के छोतिर लिंग अभी भी बचे हुए हैं जो कि सबसे पहने जो आप ल जिश्वनात ऐसे करके दीरे दीरे आप लोग जैसे जैसे अंदर जाते जाओगे आप लोगों को दिख्चे जाएगा और उसके बाद में केदार ना जो की मेरा सबसे फेवरेट है ना जैसे कि यहां पर जो दर्सा आया गया ना ब्रिच वो लकडी का है इसमें चलने में आ केरिया भी अच्छा है पार्किंग का पैसा नहीं है सबसे अच्छी बात है स्टॉल भी लगे हुए है फुट स्टॉल प्लस जूले की फैसिलिटी है जो की नॉर्मल है ना मतलब ज्यादा जूला भी आपर रखा नहीं गया है नॉर्मल ही रखा गया आप लोगों के लिए अच्छे पंडाल की लोकेशन पर तब तक के लिए बाए